प्रोडाना एक काजू ठाने के होते हैं ये गजब के फायदे काजू सेहत के लिए बहुत फायदे मंद है काजू ड्राइफूट्स में सबसे टेस्टी माना जाता है काजू का इस्तिमाल मिठाई और सबजी की ग्रीवी को स्वादिष्ट बनाने के लिए खूब किया जाता है काजू से बनी बरफी को ज्यादतर लोग बहुत पसंद करते हैं स्वाद के साथ ही यह सूखा मेवा सेहत को स्वस्थ रखने में भी खूब प्योगी है प्रोटीन, खनेज, आयरन, फाइबर, फोलेट, मेगनीशियम, फोस्पोरस, सेलेनियम, एंटी ओक्सिडेंट, मिननरल और विटामिन से भरपूर काजू से हद संबंधी कई तरह की परिशानियां दूर करने में मददगार है आप चाहते हैं कि बोडी में कॉलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहे तो कोशिश करें कि काजू रोज खाएं इसमें मोनोसैचूरेटिट फैट होता है साथ ही इसमें काफी मात्रा में आयरन भी होता है काजू में प्लेवनौल्स और कॉपर कैंसर सेल को बढ़ने से रोखता है इस कारोजाना सेवन करने से कैंसर जैसी जानलेवां भीमारी होने का खत्रा कम हो जाता है पेट के कैंसर में यह बहुत फाय देमंध है काजू में प्रोटीन और मोनो सैचुरेटर फैट भरपूर मात्रा में पाया जाता है जिस से हड्डियों को मजबूती मिलती है इसमें प्रोटीन भी पाया जाता है जो हड्डियों के स्वास्ते के लिए जरूरी है काजू में फाइबर भी काफी होता है इसे स्नाक में लेंगे तो इनर्जी मिलेगी दैश अगर आप चाहते हैं कि आदाश्ट अच्छी रहे तो खाली पेट शेहद के साथ काजू मिला कर खाएं काजू विटामिन B का खजाना है काजू में इंसिंट इनर्जी दिने वाले गुन पाएं जाते हैं इसलिए अगर आपको दिन में बार-बार शरीर में थकान महसूस होती है तो ऐसे में 4-5 काजू का रोजाना सेवन करें आपको राहत मिलेगी रोज काजू ठाने से दातों को मजबूती मिलती है और मसूरे स्वस्थे रहते हैं काजू को पीस लें इसे दूद में मिलाकर स्किन पर लगाने से तवचा सुंदर और मुलायम बनती है रंगलत निखरती है एक रिसर्च में पता चला है कि काजू इंसुलन की मात्रा बढ़ाता है जिससे डायबिटीज नियंत्रित रहता है अगर आप डायबिटीज के मरीज हैं तो काजू जरूर खाए लेकिन डॉक्टर्स कहते हैं कि काजू को सीमित मात्रा में भी खाना चाहिए इसके ज्यादा सेवन से पेट से संबंधित परिशानिया हो जाती है